Hello everyone, today lecture is types of protection. इस lecture में हम पढ़ेंगे प्राइमरी प्रोटेक्शन के बारे में और बैकअप प्रोटेक्शन के बारे में। This is the circuit diagram of primary protection and backup protection. Suppose fault occur in now consider this is a main bus, this is another bus, this is चार feeder line. Each feeder line में एक एक ओवर करंट रिले कनेक्टेड है, उसी के साथ एक सर्किट ब्रेकर भी कनेक्टेड है सभी लाइन पर, और सबका रेटिंग, सबका करंट सेटिंग भी और सॉरी टाइम सेटिंग 0.6 सेकेंड है किया गया है, 0.6 सेकेंड। और ये जो है ये इस रिले का भी, ये भी एक ओवर करंट रिले है, इसको मेंशन किया गया है ए, और इसका टाइम सेटिंग 1.0 सेकेंड है। सपोज फॉल्ट हो रहा है इस फीडर लाइन पर, अगर इस फीडर लाइन पर फॉल्ट हो रहा है देन इस, इस पॉइंट पर फॉल्ट हो रहा है, देन द रिले के अंदर ज़्यादा करंट फ्लो होगा। उसके बाद क्या होगा, जो सिटी, सिटी के सेकेंडरी में ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो रिले ऑपरेट करेगा। रिले कैसे ऑपरेट करेगा, जब रिले का पिकअप करंट से ज़्यादा करंट फ्लो होगा तब ऑपरेट करेगा। अगर जो when fault हो, जब फॉल्ट हो रहा है देन उसके उस टाइम पर ज़्यादा करंट फ्लो हो रहा है, पिकअप करंट से ज़्यादा करंट फ्लो हो रहा है, और उसके बाद तुम्हारा ये जो रिले है ऑपरेट करेगा और रिले कमांड देगा सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करने के लिए और फॉल्टी पार्ट को सेपरेट करने के लिए। अगर ये ट्रिप कर देगा तो ये है फॉल्टी सेक्शन, ये है हेल्दी सेक्शन, ये टोटल जो है, ये टोटल है, ये है हेल्दी सेक्शन, ये टोटल है हेल्दी सेक्शन और ये है फॉल्टी सेक्शन। जब ये फॉल्टी सेक्शन, जब ये सर्किट ब्रेकर काम करेगा तो ये ये फॉल्टी सेक्शन को सेपरेट कर देगा हेल्दी सेक्शन से। देन क्या होगा, इसी, इस टाइप ऑफ प्रोटेक्शन को हम बोलते हैं प्राइमरी प्रोटेक्शन। इसको इसको this protection is called as primary protection. If the primary protection failed, अगर ये प्राइमरी प्रोटेक्शन फेल हो जाता है, क्योंकि क्यों फेल होगा, अगर रिले में, रिले का जो ट्रिपिंग मैकेनिज्म है वो अगर काम नहीं करेगा तो ये फेल हो सकता है। अगर ये फेल हो जाता है तो 0.6 सेकेंड में ये ऑन नहीं होगा, ये ऑपरेट नहीं करेगा, और उसके 4 सेकंड बाद, जब 1 सेकंड में 4 सेकंड बाद फॉल्ट स्प्रेड हो जाएगा इस लाइन पर, जब फॉल्ट स्प्रेड हो जाएगा तो उसी टाइम पर ये जो ओवर करंट रिले है उसका टाइम सेटिंग 1.0 सेकंड दिया गया है। अगर ये इस टाइम पर वो ऑपरेट करेगा 1.0 सेकंड पे ये और 1 सेकंड पे ये relay over current relay operate करेगा, और ऑपरेट करने के बाद जब रिले ट्रिप करेगा, ट्रिपिंग सर्किट क्लोज करेगा, तो उसके बाद सर्किट ब्रेकर ऑपरेट करेगा। पिछले बार मैंने दिखाया था ट्रिपिंग सर्किट कैसे होता है और सर्किट ब्रेकर कैसे काम करता है। अगर तुमने, अगर तुम ये सर्किट, ये ट्रिपिंग सर्किट में बारे में थोड़ा जानना है तो पिछले वीडियो देख सकते हो। तो जब ये ऑपरेट करेगा तो ये सर्किट ब्रेकर, ये रिले ऑपरेट करने के बाद ये सर्किट ब्रेकर को कमांड देगा ये टोटल सर्किट को ओपन करने के लिए। जब सर्किट ओपन हो जाएगा, क्लोज सर्किट से ओपन सर्किट हो जाएगा, तब ये फॉल्टी पार्ट, ये पार्ट फॉल्टी था, ये टोटल फॉल्टी, ये टोटल फीडर लाइन, ये क्या होगा, ये टोटल फीडर लाइन सप्लाई से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। सो ये protection, this type of protection is known as backup protection. इसी प्रोटेक्शन को जब प्राइमरी प्रोटेक्शन फेल हो जाता है उसी टाइम जो उसके बाद जो ऑपरेट करता है जो रिले उस सर्किट ब्रेकर, उस प्रोटेक्शन सिस्टम को हम बोलते हैं, हम कह सकते हैं backup protection. This is all about your backup protection. If any doubt, if, if you have any doubt, अगर तुम्हें कोई डाउट हो, अ, तुम्हें कोई डाउट हो इस लेक्चर में, तुम कमेंट कर सकते हो। Thank you for watching this video, this lecture video. Thank you.